आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question की अगर हम बात करें तो ये बोल रहा है Pheretima and its close relative derive nourishment from. तो जैसे कि हम इस क्वेश्चन में देखें तो ये बोल रहा है कि Pheretima और उसके क्लोज रिलेटिव नरिशमेंट कहाँ से लेते हैं। तो जैसे कि हमने बात करी थी उसके डिस्टिंक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स की, और ये Pheretima पोस्टुमा की अगर हम बात करें तो इसे हम बोलते हैं अर्थवॉर्म। जैसे कि हमने पहले भी वीडियोस में बात करा है, जो बिलोंग करता है फ्रॉम द फाइलम एनिलीडा से। अब फाइलम एनिलीडा की अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे जो इनकी बॉडी लाइन होगी वो सेगमेंटेड होगी, जैसे कि हमने पहले की वीडियोस में भी बात करी है। इसी तरीके से यहाँ पे जो क्लास होगी इस Pheretima रीजन की तो वो कंसिस्ट करती है फ्रॉम दी ओलिगोकाइटा रीजन से। अब जैसे कि हमने ओलिगोकाइटा रीजन की बात करी थी हमारे वीडियोस के अंदर उनके डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स और उनके बॉडी के अरेंजमेंट से। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं अर्थवॉर्म जो होते हैं वो they are the nocturnal animals. इस तरीके से ये नॉक्टर्नल रीजन से बिलोंग करते हैं और बिकॉज हम बोल सकते हैं they are sensitive to light area. इस तरीके से हमें पता है जो इनकी ब्रीदिंग एक्टिविटीज भी है वो कंसिस्ट होती है इनकी present shiny appearance of skin, जिसे हम बोलते हैं मॉइस्ट स्किन के थ्रू। इसी तरीके से यहाँ पे जो नरिशमेंट है वो भी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है इनकी ग्रोथ के लिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो गिवन ऑप्शन दिए हुए हैं वो बता रहे हैं इसके नरिशमेंट एक्टिविटीज़ को, और ये नरिशमेंट एक्टिविटीज़ जैसे कि हमने बात करी थी वो कंसिस्ट करी थी फॉलन लीव्स के थ्रू। और इसके साथ साथ हम बोल देंगे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इनके ऑर्गेनिक मैटर। अब ऑर्गेनिक मैटर की अगर यहाँ हम बात करें तो वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है उसके सॉइल रीजन से। तो इस तरीके से अगर हम इस क्वेश्चन को देखें तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन बता रहा है वो है शुगर केन रूट्स। तो हम बोलेंगे शुगर केन रूट्स कंसिस्ट नहीं कर सकता जस्ट बिकॉज में शुगर लिक्विड होता है, और ये जोन जो होता है कंसिस्ट करता है डिफरेंट एक्टिविटीज को हम बोल सकते हैं फॉर द इंसेक्ट रीजन जो पॉलिनेशन एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं। तो हम बोलेंगे ये ऑप्शन एक इनकरेक्ट होगा। ऐसे अगर हम बात करें सेकंड वाले की तो देखो जैसे हमने यहाँ बात करी उसके डिफरेंट फाइलम की और उसके नॉक्टर्नल रीजन की जो बिलोंग करते हैं सेंसिटिव लाइट एरिया से और वो नरिशमेंट लेते हैं ऑर्गेनिक मैटर से, तो हम बोल सकते हैं ये ऑप्शन जो होगा सही होगा इसकी नरिशमेंट एक्टिविटी कंसिस्ट कराने के लिए। इस तरीके से अगर हम बात करें थर्ड वाले की जो बोल रहा है सॉइल इंसेक्ट, तो देखो सॉइल इंसेक्ट की अगर हम यहाँ बात करें तो हमें पता है ये वर्मी कंपोस्ट एक्टिविटीज शो करता है, पर कुछ एक्टिविटीज हम बोल सकते हैं जो कंसिस्ट करते हैं वो अर्थवॉर्म करता है। सॉइल इंसेक्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये रीजन नरिशमेंट परफॉर्म नहीं करता है।
हम बोलेंगे ये एक इनकरेक्ट आंसर होगा। ऐसे अगर हम बात करें लास्ट वाले ऑप्शन की तो बोले small pieces of fresh fallen leaves of maize. देखो हम बोलेंगे फ्रेश फॉलन मेज भी एक्टिविटी यहाँ पे परफॉर्म नहीं करेगी, क्योंकि यहाँ पे डिकेइंग फॉलन लीव्स ही काम करती है। इनफैक्ट यहाँ पे मेज का कोई रोल नहीं होगा इनकी नरिशमेंट एक्टिविटी का, क्योंकि यहाँ पे ऑर्गेनिक मैटर जो है सॉइल का वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि इस सॉइल के अंदर प्रेजेंट होते हैं वेरियस काइंड के सॉल्ट रीजन, जैसे कि अगर हम बात करें पोटेशियम्स की। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। तो इस तरीके से हम बोलेंगे वो नरिशमेंट लेते हैं फॉलन लीफ से और सॉइल ऑर्गेनिक मैटर से।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।